DIGITAL GK CLASSES। तो मैथ के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और आप पूरा देखना, लास्ट में मुझे बताना कितना स्कोर आया है। इसको अच्छे से रिवीजन कर लो, एग्जाम का समय पास है। ये कह सकती हूँ कि आज के जो भी क्वेश्चंस हैं ना बहुत इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। आप मुझे स्कोर बताना, ओके। और सब्सक्राइब कर लो जो लोग नहीं किए हैं, ताकि मेरे अगली क्लास जो है आप सभी को मिल जाए, जो कि टैग वर्ड से रिलेटेड है। बस एक ट्रिक और आपका एग्जाम पास, ओके। तो चलो, Telegram पे मैंने पीडीएफ वगैरह भेज दिया है, जिसे चाहिए आप उसका लिंक मैंने description box and comment box में पिन कर दिया है। देखिए क्वेश्चन क्या लिखा है। लिखा हुआ है कि जीन पियाजे द्वारा दिए गए ज्ञान के क्षेत्रों में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। अगर आपने जीन पियाजे की थ्योरी पढ़ी होगी आप आराम से इसका कर लेंगे। जीन पियाजे ने क्या बताया था कि बच्चे जो है, बच्चों के अंदर आपने देखा होगा ना कि लॉजिकल थिंकिंग डेवलप हो जाती है, इस जीन पियाजे ने बोला है, तो आप इससे भी आराम से कर सकते हैं। पहले देखो क्या लिखा है कि भौतिक ज्ञान में आती हैं क्योंकि बच्चे जो हैं वो संख्याओं को वस्तुओं की गणना से संबंधित करके सीखते हैं। नहीं। दूसरा, सामाजिक परंपरागत यहाँ पर आ गया है, ये होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि इसकी बात कौन करता है? वाइगोत्स्की करता है। देखा आपने, तुरंत आपने इसको एलिमिनेट किया है। उसके बाद से लिखा है कि संख्याएं तर्कसंगत गणितीय ज्ञान में आती हैं क्योंकि संख्याएं वे संबंध हैं जिनकी रचना बच्चा मन में करता है। यस, जहां पर भी तर्कसंगत या फिर एब्स्ट्रैक्ट लॉजिक की बात आएगी ना, समझ जाना जीन पियाजे ही उसकी बात करते हैं। और ये हो गया हमारा राइट आंसर। और हम इसका रिवीजन कर रहे हैं अच्छे से, तो आपको भी इसको देखना है ध्यान से। अब ये देखिए, एंड ये भी बता दूं ये ऑनलाइन मोड वाला ही पेपर है। क्यों? क्योंकि ऑनलाइन के सारे पेपर्स मैंने देखे, उसमें से जो सबसे बेस्ट मुझे क्वेश्चंस लगा है वो आपके सामने है। अब अगर आप इसको देखें, ध्यान से देखिए, पहले आपको क्वेश्चन को पढ़ लेना है। क्या लिखा है कि एक शिक्षिका, शिक्षिका अपने छात्रों को विभिन्न भुजाओं के माप वाले वर्गों के कटआउट देती है, वर्गों के अलग-अलग माप वाले कटआउट देती है। वह उनको ग्राफ पेपर पर वर्गों को रेखांकित करने और रेखांकित वर्ग खानों को गिनने के लिए भी कहती है। साथ ही छात्रों को उनके द्वारा रेखांकित किए गए खानों की संख्याओं और भुजाओं की लंबाई के बीच के संबंध को स्थापित करने के लिए कहती है। तो ये कौन सी विधि का टीचर यूज कर रही है? Simple, as simple as that. Teacher ने क्या किया है? एग्जाम्पल्स यूज किए है। सबसे पहले उसने कटआउट दिया, उसके बाद उसने क्या कर दिया, ग्राफ पेपर पर उसको रेखांकित किया, देन उसको खाने को गिनने के लिए कहा है। इसका मतलब धीरे धीरे क्या कर रही है, एग्जाम्पल के माध्यम से बच्चों को वर्ग के बारे में समझाना चाहती है, अलग अलग भुजाओं के बारे में। तो ये तो ईजी है, आगमनात्मक विधि जिसमें आप उदाहरण से नियम की ओर जाते हैं। ये देखिए हमारा अगला क्वेश्चन, इसमें क्या लिखा है कि गणित के शिक्षण और अधिगम में प्रौद्योगिकी के प्रयोग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है। प्रौद्योगिकी का मतलब टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी, यहाँ पर देख लीजिए टेक्नोलॉजी की बात हो रही है। टीचिंग में कौन सा बेस्ट होगा वो आपको बताना है।
तो कौन सा कथन सही है, इसका मतलब पॉजिटिव वाला ही होगा। सबसे पहले अगर आप इसको ध्यान से पढ़ें तो पहला लिखा है ना कि ये जो टेक्नोलॉजी है इसका यूज जो है इसके महत्व को कम कर देता है, मतलब अध्यापक के, गणित के अध्यापक के बिल्कुल भी नहीं। इवन टेक्नोलॉजी तो महत्व को बढ़ाएगा ना कि आप डिजिटली कनेक्ट कर रहे हैं, ये गलत लिखा है। दूसरा कि प्रौद्योगिकी जो है, टेक्नोलॉजी जो है वो गणित नहीं है, यह केवल गणित को करने की एक विधि है। यस, आप खुद सोचिए ना, टेक्नो जो टेक्नोलॉजी आप यूज़ कर रहे हैं वो गणित थोड़ी ना है, वहाँ से आप क्या कर रहे हो, गणित को सीख रहे हो। आपके पास अवेलेबल है, इंटरनेट है, टेक्नोलॉजी इतना बढ़ चुका है कि आप जिस टाइम पे जो चीज़ें चाहें गूगल कर सकते हो, देख सकते हो, सीख सकते हो। ये कोई गणित नहीं है, केवल गणित करने की एक विधि है। And this is right. बाकी का नीचे का देख लो, गलत लिखा है कि ये अभ्यास नहीं करेंगे छात्र, टेक्नोलॉजी रहेगा तो, या फिर गणित में अन्वेषण और खोज का क्षेत्र कम हो जाएगा, ये भी गलत है। ये हमारा राइट है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये देखिए, इसमें देखिए लिखा है कि एक प्राथमिक कक्षा गणित के अध्यापक ने योग पर आधारित निम्न दो शाब्दिक प्रश्न श्यामपट्ट पर लिख दिया। दो शाब्दिक प्रश्न उसने क्या किया है, श्यामपट्ट पर लिखा है। पहला क्या लिखा है कि एक थैले में ग्यारह गेंदे हैं और दूसरे में चौदह गेंदे हैं, तो कुल मिलाकर कितनी गेंदें हैं? एक में ग्यारह है और दूसरे में चौदह है। आपको बताना है कि जो टीचर है ना, ये पूछने का उसका उद्देश्य क्या है। दूसरा क्या लिखा है कि एक खिलौना कार का मूल्य दो सौ पैंतालीस रुपये है, उसके बाद यदि मूल्य में पचास रुपये की वृद्धि हो जाए तो खिलौना कार का नया मूल्य क्या होगा। निम्न कथनों में से कौन सा कथन उपरोक्त दो शाब्दिक प्रश्नों के पूछे जाने के उद्देश्य को प्रदर्शित करता है। बहुत ईजी है ना, आप खुद देखिए ना, ये तो बहुत ईजी है। यहाँ पर आप पहले बोले ग्यारह गेंद है, दूसरे में चौदह, इसका मतलब कुल मिलाकर कितनी गेंदें हैं, इसका मतलब आप एडिशन सिखा रहे हो बच्चों को, योग सिखा रहे हो। सेम चीज़ यहीं यहाँ पर भी हुई है। नया मूल्य क्या होगा, तो इसमें भी आपको क्या करना होगा, ऐड करना होगा। तो आप ऐसे एग्जाम्पल से बच्चों को एडिशन सिखा रहे हो, तो यहाँ पर तो कहीं ज़्यादा दूर जाने की जरूरत ही नहीं है। छात्र को आप क्या कर रहे हो, गणितीय योग की संरचना को समझने में और योग की अवधारणा का उपयोग विभिन्न परिस्थितियों में पहचानने में सक्षम होने चाहिए। तो प्रश्न पूछे जाने के उद्देश्य को यही प्रदर्शित करता है। So option number one is right. अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 का विचार है कि विद्यालय में गणित उस स्थिति में होता है जहां, किस स्थिति में होता है, जहां पर आप देखो राष्ट्रीय 2005 की रूपरेखा पढ़ के पढ़ लेना, एनसीएफ मैंने कराया हुआ है अपने मेरे अपने चैनल पे, देख लेना। और जो मैंने उपसर्ग प्रत्यय की ट्रिक बताई है, ईवीएस और हिंदी की मैंने 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ले लिए हैं, तो आपको वो जरूर देखना है, ठीक है। प्लेलिस्ट बनी हुई है।
आप देखो ना, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 का विचार है कि विद्यालय में गणित उस स्थिति में होता है जहां, जहां पर आप देखो ये रहा तीसरा ऑप्शन कि छात्र गणित को अपने जीवन के अनुभव के भाग जैसा देखते हैं तथा वे अर्थपूर्ण प्रश्नों को प्रस्तुत और हल करते हैं। ठीक है, ये नहीं होगा कि छात्र जो है परीक्षा में सफलतापूर्वक प्रदर्शन करे, जरूरी नहीं है, फेल्योर भी होता है। दूसरी चीज़ कि आप सूत्र पे फोकस कर रहे हो, ये एकदम गलत हो जाएगा। एंड आप पेपर पेंसिल का यूज कर, करने में सक्षम बता रहे हो, ये भी नेगेटिव है, मैंने आपको टैग वर्ड्स में बताया है। तो इसका बेस्ट आंसर ऑप्शन नंबर 3। ये देखिए इलेवन, सॉरी अगला क्वेश्चन देखिए, गणितीय खेल और पहेलियां सहायता करती हैं, किस चीज़ में सहायता करती हैं? जो आप बच्चों को गणितीय खेल और पहेलियां बताते हो वो किस चीज़ में सहायता करती हैं? सबसे पहले देखो, ये तो आप गणित जो है वो हमारे रोज़मर्रा के विवेचन के बीच संबंध स्थापित करने में, ताकि कोई चीज़ हम सामान लेने जा रहे हैं तो वहाँ पे हमें समझ में आए कि हमने इतने पैसे दिए तो कितना पैसा वापस होना चाहिए। ओके, एंड बच्चों को गणित के प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति के विकास में सक्षम करते हैं। यस, मतलब पॉजिटिव एटीट्यूड भी इससे क्या होगा, डेवलप होगा। अध्यापक का कार्य कम करने में, ये यहीं पर गलत हो गया। कक्षा में अनुशासन बनाए रखने में, ये भी गलत है। तो हमारा केवल पहला और दूसरा ही सही है। अब ये देखिए, प्राथमिक स्तर पर पैटर्न प्रतिमान एक महत्वपूर्ण गणितीय अवधारणा है, क्योंकि पैटर्न वाले क्वेश्चंस आपने देखा होगा कि एक पैटर्न में हम कराते हैं ना कि जैसे कि मान लो ये एक मैंने ऐसे बच्चों को बताया ये एक पैटर्न है, फिर मैंने दूसरा बोला ये ऐसे है, फिर मैंने ये, फिर मैं बच्चों को बोलूँगी ना इसके आगे का पैटर्न तुम बनाओ, तो बच्चे क्या करेंगे, ऐसे बना देंगे, उनको समझ में आ जाएगा, क्योंकि पहले एक था, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, ऐसे ऐसे, ये होता है पैटर्न। तो ये महत्वपूर्ण अवधारणा है, क्यों महत्वपूर्ण है ये आपको बताना है। क्या ये आकर्षक होते हैं देखने में? नहीं। या फिर इसको विविध सामग्री का उपयोग किया जा सकता है पैटर्न को बनाने के लिए? ये भी नहीं। पैटर्न अनेक प्रकार से बनाए जा सकते हैं। आपको बताना है ना कि महत्वपूर्ण गणितीय अवधारणा सबसे बेस्ट आपको बताना है। देखिए पैटर्न जो है वो अधिगमकर्ताओं में बीज गणित की आधारभूत अवधारणाओं को विकसित करते हैं, एंड दिस इज राइट. ठीक है, वन सेकेंड नीचे चली गई थी। हम्म, तो आप समझ गए होंगे पैटर्न क्या करता है। एक महत्वपूर्ण गणितीय अवधारणा है, क्योंकि ना तो ये आकर्षक होते हैं, ना ही विविध सामग्री, ना ही अनेक प्रकार से बनाए जा सकते हैं। Simple as simple as that कि पैटर्न जो है वो अधिगमकर्ताओं में बीज गणित की आधारभूत अवधारणाओं को विकसित करते हैं। अब बहुत से लोग यहाँ पर जाएंगे ही नहीं, वो सोचेंगे ये वाला ऑप्शन नंबर 2, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर क्लियर कर दिया है। इंग्लिश में भी एक बार आप देख लीजिए, देख लीजिए यहाँ पर, और अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं।
Basic concepts of algebra among learners. चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। देखिए यहाँ पर लिखा है कि गणित के शिक्षक ने छात्रों छात्रों के सामने निम्नलिखित प्रश्न रखा है। कैसा प्रश्न रखा है उसने, देखो यहाँ पर क्या प्रश्न रखा है वो देखो। पहले रखा उसने कि सबसे बड़ी, ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस उसके सामने रखा है, सबसे बड़ी और सबसे छोटी चार अंकों वाली संख्या बनाने के लिए कोई भी चार अलग-अलग अंकों का उपयोग करो, परंतु शर्त है कि अंक सदैव छः, मतलब अंक जो है ना वो छः सदैव इकाई के ही स्थान पर होना चाहिए, इकाई के ही स्थान पर होना चाहिए, ये शर्त है। तो उपरोक्त संदर्भ में कौन सा कथन सही है? सबसे पहला है, क्या ये खुले सिरे वाले प्रश्न हैं, या फिर ये प्रश्नों को हल करने के लिए दिए गए आंकड़े अपर्याप्त हैं, या फिर प्रश्न का एक अनन्य उत्तर है जिस पर पहुंचने के लिए तर्कसंगत चिंतन की आवश्यकता है। एंड दिस इज राइट. ये तो होगा ही नहीं कि पूछने से बचना चाहिए कक्षा में। देखो ये टीचर ने ऐसा क्वेश्चन किया है ना कि अलग-अलग अंकों का उपयोग करो, परंतु शर्त है कि अंक जो है वो छः सदैव इकाई के स्थान पर होना चाहिए। इसके अनन्य उत्तर हैं, एक उत्तर नहीं है, ठीक है ना। तो बहुत से लोग सबसे पहले यहीं पर चले जाएंगे कि ओपन एंडेड क्वेश्चन है। नहीं, आपको पूरा ऑप्शंस पढ़ना है, पूरा ऑप्शंस पढ़ोगे तब पता चलेगा ना कि इसके अनन्य उत्तर है, अनलिमिटेड इसके बन सकते हैं ना आंसर, तो जिस पर आपको पहुंचने के लिए लॉजिकल थिंकिंग की जरूरत होगी, समझे। सो इसका हो जाएगा ये। चलो अगले क्वेश्चन पे, ये देखो, छात्रों द्वारा दैनंदिनी जर्नल लिखना गणित मूल्यांकन के एक उपकरण की तरह है जो कि केंद्रित है। दैनंदिनी आपने भी बहुत लिखा होगा, ये ये किस पे फोकस करता है यही पूछ रहा है। छात्रों को प्रोत्साहित करने पर कि वे गणित के शिक्षण और अधिगम से संबंधित समस्याओं को प्रतिबिंबित करें, यस, मोटिवेट करता है। छात्रों के सामने आने वाली सामान्य समस्याओं को संबोधित करने पर नहीं, ना ही ये गणितीय भाषा को सुधारने पर और ना ही ये प्रश्न हल करने के कौशल को सुधारने पर। सिंपल ही है, जर्नल लिखने से आपको पता चलेगा ना कि आप प्रोत्साहित करेंगे बच्चों को, मोटिवेट करेंगे, गणित के शिक्षण और अधिगम से संबंधित जो भी समस्याएं होंगे उसको आप प्रतिबिंबित करेंगे। पहला हमारा सही हो जाता है। चलो ये क्वेश्चन देखो, क्या लिखा है कि एक प्रारंभिक विद्यालय के गणित के अध्यापक ने निर्णय किया कि वह ज्यामितीय आकृतियों पर एक इकाई योजना बनाएगा। उसने निम्न प्रत्याशित अधिगम परिणाम लिखे। कौन कौन से? पहला लिखा है विविध आकृतियों को पहचानना, बी लिखा है विविध आकृतियों के बीच अंतर बताना, एंड आकृतियों की भुजाओं, कोणों और शीर्षों को पहचानना। तो वैन हिले की ज्यामितीय चिंतन के कौन से स्तर पर छात्रों का आकलन करेगा? हंड्रेड परसेंट गारंटी है वैन हिले आएगा। और वैन हिले की पूरी प्रॉपर मैंने ऐसे जो डायग्राम है ना इंपॉर्टेंट है वो Telegram पे भेजा है, नहीं देखे हो तुरंत जाओ फाइल्स वाले में देख लो।
तो आप यहाँ पर बताइए ना कि वैन हिले की ज्यामिति चिंतन के कौन से स्तर पर वह छात्रों का आकलन करेगा जो कि ज्यामिति आकृतियों पर एक इकाई योजना बनाएगा। यही तो निर्णय, यही तो एक हुआ है ना कि एक प्रारंभिक विद्यालय के गणित के अध्यापक ने ये डिसीजन किया है। तो आप बताइए इन चारों में से कौन सा होगा हमारा राइट आंसर। आपको मैं सारा आंसर दिखाती हूँ, ये देखिए, निगमनात्मक, स्वयंसिद्धि या फिर मतलब विजुअलाइजेशन या फिर विश्लेषण। इसका राइट आंसर हो जाएगा विश्लेषण स्तर पर। ठीक है, अगर आपने इसको अच्छे से पढ़ा होगा, एनालिसिस लेवल पे ये होता है, तो एक बार मैं यही बोलूँगी कि एक बार पढ़ लेना अच्छे से वैन हिले, नहीं तो गलत करके आ जाओगे। तो इसका क्या हो जाएगा, एनालिसिस, इसका राइट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे देख लो, ऐसे ही टफ टफ क्वेश्चंस आएंगे आपके एग्जाम में। ये देखिए लिखा है कि इसमें से कौन सा बच्चों में संख्या के बोध दस तक का विकास करने के लिए अंतिम चरण है। पहला क्या लिखा है कि संख्याओं के क्रम का अधिगम, या फिर संख्याओं को पढ़ने और लिखने का अधिगम, या फिर संख्याओं को उनके नाम के साथ गणना करने का अधिगम, या फिर एक दी गई संख्या के से पहले और बाद में क्या आता है का अधिगम। आप बताइए इसका आपको क्या लगता है। तो याद रखो ना कि कौन बच्चों में आप संख्या के बोध मतलब अंडरस्टैंडिंग दस तक का विकास करने के लिए अंतिम चरण यही है कि संख्याओं को पढ़ें और लिखने का अधिगम। Option number two is right. अब ये देखिए, एक शिक्षक ने बच्चों को निम्न अधिन्यास दिया है। क्या दिया है वो देखिए, तुम्हारा मित्र कक्षा में अनुपस्थित था और उसका क्षेत्रों और परिमापों का पाठ छूट गया है। उसे एक पत्र यह व्याख्या करते हुए लिखो कि दोनों में क्या अंतर है। आप चित्रों का भी उपयोग कर सकते हैं, ऐसा उसने बोला है। तो गणित में इस प्रकार का कार्य देने का प्रयोजन क्या है वो आपको बताना है। आपने देखा तो ये रहा हमारे सामने पूरा, एक मिनट, ये नीचे का आपको ऐसे एलिमिनेट करना है, ओके। तो सबसे पहले देखिए क्या उसका उद्देश्य है कि पढ़ाई गई अवधारणा के बारे में बच्चे की समझ को जानना, यस। अनुपस्थित विद्यार्थी को उसे छूटे हुए कार्य के लिए सहायता देना, ये भी होगा। छात्र को यह सिखाना कि पत्र कैसे लिखा जाता है, बिल्कुल भी नहीं, ना ही गणितीय संचारण में वृद्धि करना। तो हमारा हो जाएगा पहला एंड दूसरा, ठीक है। और ऑप्शन में है, एक मिनट, इसमें कुछ मिस्टेक हो रहा है, नहीं देखिए, सॉरी, देखो सबसे पहले पढ़ाई गई अवधारणा के बारे में बच्चे की समझ को जानना, क्यों? क्योंकि तुम्हारा मित्र जो है ना एब्सेंट था और उसका क्षेत्रों और परिमापों का पाठ छूट गया है। तो आप क्या कर रहे हो, इसी के माध्यम से जो भी पढ़ाई गई अवधारणा है उसके ब, उसके बारे में बच्चे की समझ को भी जान लेंगे। क्यों? क्योंकि वो अपने मित्र को बताएगा।
दूसरी चीज़, अनुपस्थित विद्यार्थी को उसके छूटे हुए कार्य के लिए सहायता देना, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जब भी हम कोई काम ऐसा कराते हैं ना तो हमारा मेन फोकस होता है कि हम ये जान लें कि इसी इसी बहाने से कि वो बच्चा कितना समझता है। छात्र को यह सिखाना पत्र कैसे लिखा जाता है ये भी नहीं, छात्र के गणितीय संचारण में वृद्धि करना, इसी माध्यम से बच्चे का जो गणितीय संचारण है उसमें भी वृद्धि हो जाएगी। तो पहला और चौथा होगा, पहले गलत हो गया था क्योंकि मैंने यहाँ पर ध्यान नहीं दिया, यह तो हमारा पॉजिटिव टैग वर्ड है, तो इसका हो जाएगा पहला एंड पहला एंड चौथा। ये देखिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लो, ठीक है। चलो ये हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अब ये देखिए अगला क्वेश्चन, इसमें क्या लिखा है कि व्यकलन की एक समस्या, मतलब सब्सट्रैक्शन जिसे बोलते हैं, माइनस चार सौ माइनस पैंतालीस के सामने रखने पर एक विद्यार्थी ने कहा यदि वह चालीस होता तो उत्तर साठ होगा, परंतु यह पैंतालीस है इसलिए यह पचपन, एक सौ पचपन, दो सौ पचपन, तीन सौ पचपन होगा, इसलिए चार सौ माइनस पैंतालीस तीन सौ पचपन होगा। विद्यार्थी द्वारा प्रयुक्त युक्ति के लिए निम्न कथनों में से कौन सा सही है? आप देख रहे हो कितना डिफिकल्ट आपको लग रहा होगा ना, बट याद रखना ये ये जो विधि है ना इसको बोलते हैं औपचारिक कलन विधि। कहीं पर भी ऐसा लिखे आपको एक, एक थ्योरी के माध्यम से समझाया जा रहा है कि ये सारी चीज़ें हैं बट इसका उत्तर इतना होगा और माइनस से रिलेटेड होगा, तो याद रखना उसका राइट होगा यह एक औपचारिक कलन विधि है और विद्यार्थी की गणितीय सोच प्रक्रिया को प्रतिबिंबित करती है। ठीक है, option number two is right. इसका एक बार इंग्लिश वाला भी दिखा देती हूँ, देखिए, It is an informal algorithm and reflects students' mathematical thinking process. ठीक है, चलो ये देखते हैं, और ये सारे क्वेश्चंस टफ हैं, इतना याद रखिएगा। क्या लिखा है इसमें कि निहाल को गणित की एक परीक्षा में ना 78 परसेंटाइल अंक मिले हैं, तो ये किस प्रकार के परीक्षण का उदाहरण है आप बताओ। आपको भी तो बहुत परसेंटाइल मिलते होंगे ना, तो कभी आपने सोचा है कि ये किस टाइप के परीक्षण आपसे करवाए किया जाता है, आपका कैसा एग्जामिनेशन है ये? तो सिंपल सी बात है, ये एक मानक संदर्भित परीक्षण है जहाँ पर एक स्टैंडर्डाइज्ड फिक्स कर दिया गया है। देखो आप नंबर इतने लेकर आ रहे हो, सौ में पचास ला रहे हो, बीस ला रहे हो, तीस ला रहे हो या परसेंटेज ला रहे हो, ये सब मानक संदर्भित परीक्षण होता है, उसी का ये उदाहरण है। ठीक है, मानदंड पे मत कर देना, अभी बता देती हूँ, सिमिलर सिमिलर वर्ड वर्ड है, इंग्लिश में एक बार देख लो भाई, नहीं तो गलत हो जाएगा। ये देखिए नॉर्म रेफरेंस टेस्ट, ओके चलिए ये भी हो गया हमारा। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं।
अब ये देखिए, इसको देखते हैं क्या लिखा है। त्रिआयामी आकृतियों के संकल्पनात्मक विकास को दर्शाने के लिए निम्नलिखित क्रियाकलापों का क्रम दिया गया है। ये आकृतियां एक यादृच्छिक क्रम में है, ठीक है। यहाँ पर एक बार इंग्लिश भी देख लो। थ्री डी शेप्स की बात हो रही है और they are in random sequence, तो आपको इसको सीक्वेंस में बताना है। ओके, आप समझ गए होंगे ना, ये एक रैंडम में लिखा गया, मतलब इधर उधर लिखा हुआ है, तो आप इसका सम, इसको दर्शाने के लिए आप एक सही क्रम बताइए ना कि कैसे आप बच्चों को पढ़ाएंगे। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, दो आकृतियों की तुलना करना और पहचानना कि उनमें क्या समानताएं और असमानताएं हैं। नहीं, खेलने वाली चिकनी मिट्टी से त्रिआयामी आकृतियों की रचना करना। यस, सबसे पहले तो हम रचना करेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा पहले पे। उसके बाद से जाल के प्रयोग से आकृतियाँ बनाना या फिर ज्यामितीय उपकरणों जैसे कि प्रकार मतलब रूलर वगैरह, उससे आकृतियों की रचना करना। देखिए इसमें सबसे पहला होगा कि आप रचना कर रहे हैं, उसके बाद से क्या होगा कि तुलना करेंगे और पहचानेंगे कि क्या समानताएं हैं और असमानताएं हैं, तो ये हो जाएगा हमारा दूसरे पे। उसके बाद से आप जाल के प्रयोग से बनाएंगे तो ये हो जाएगा हमारा तीसरे पे। एंड फिर आप लास्ट में ये करोगे रूलर वाला, तो फोर्थ, तो ये हमारा ये क्रम होगा, यहाँ पर मैंने लिख दिया है। और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सबसे पहले हमारा दूसरा है, ये तो मैंने आपको एक सीरीज बताई है ना, यहाँ पर देखो सबसे पहले आपका दूसरा होगा, उसके बाद से आपका पहला होगा, देन आपका तीसरा होगा, फिर आपका चौथा होगा। ये तो यहीं पर मिल गया, देखो ये इसका क्रम सही क्रम है, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन 16 नंबर, 20 क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट का ये सेट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये 20 क्वेश्चंस आपको देखने को जरूर मिलेगा और पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा। देखिए इस क्वेश्चंस को पहले आप देखिए ध्यान से, क्या लिखा है, निम्नलिखित गतिविधियों में से कौन सी प्राथमिक स्तर के अधिगमकर्ताओं में द्विक स्थान संबंधित समझ के विकास के लिए अति उपयुक्त है। अब ये द्विक स्थान क्या है ये देख लीजिए यहाँ से इंग्लिश से, जिसे बोलते हैं स्पेशियल अंडरस्टैंडिंग अमंग, मतलब जगह स्थान से रिलेटेड है ये। ओके, तो क्या होगा ये आप यहाँ पर देखिए, क्या आप उसको संख्या रेखा पर निरूपित करेंगे या फिर उनके घरों के कक्षों के सापेक्ष आकारों और स्थितियों को दर्शाते हुए मानचित्र रेखांकित करेंगे, या फिर दो शहर के बीच की दूरी को मापेंगे, या फिर आप जो है ज्यामितीय आकृतियों के नामों का पुनः स्मरण करेंगे। नहीं, ये तो होगा ही नहीं। सबसे बेस्ट क्या है, क्या प्राथमिक स्तर के जो अधिगमकर्ताएं हैं उसमें द्विक स्थान संबंधित समझ जो है विकसित करने के लिए उनके घरों के कक्षों, कक्षों के सापेक्ष जो आकार है और स्थितियों को दर्शाते हुए मानचित्र रेखांकित करेंगे। This is right.
अब ये देखिए, एनसीईआरटी के अनुसार कक्षा तीन के विद्यार्थियों के लिए कौन से अधिगम प्रतिफल अपेक्षित नहीं है? तो नेगेटिव वाले में चले जाना क्योंकि तीन की बात हो रही है। पहला क्या लिखा है कि 543 में चार का स्थानीय मान ज्ञात कीजिए। यस, ये तो होगा ही। पहचाने की दी गई आकृतियों की श्रृंखला में अगली आकृति क्या होगी? अभी जो मैंने पैटर्न वाला बताया ना, वो वाला, ये तो आप करते ही हैं कक्षा तीन के विद्यार्थियों में। आप ये देखो, आप ये भी बच्चों को बता सकते हो कि two into five, five into two, इससे बच्चों को पता चलेगा ना। बट आप ये हल करने को नहीं देते हो क्लास थर्ड में। तो ये तो बेसिक सी चीज़ पूछी थी, बहुत ईजी है, ये अपेक्षित नहीं है। अब ये देखिए, इसमें क्या लिखा है कि गणित की एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों से पूछती है, आपके पास सात सैकड़े हैं और आपको उसमें से सात दहाइयाँ निकालनी है, आपको कौन सी संख्या मिलेगी? एक छात्र कहता है मुझे जीरो मिलेगा। निम्न में से कौन सा कथन छात्र द्वारा दिए गए उत्तर के संबंध में अति उपयुक्त है? सबसे बेस्ट वाला आपको बताना है। आप बताइए, सारे कथन है। देखो इसमें क्या होगा ना कि शिक्षिका को छात्रों को उत्तर तक पहुंचने की प्रक्रिया को समझाने के लिए कहना चाहिए और उसके अनुसार उपचारात्मक शिक्षण की योजना बनानी चाहिए। उपचारात्मक मतलब आप बच्चों को बता रहे हो, उनकी कठिनाइयों का पता लगाकर बच्चों को समझाने के तरीके सोचो। पहला तो होगा ही नहीं कि संख्यात्मक रूप में आप लिखना चाहिए था ताकि छात्र उसे हल कर सके, नहीं, ना ही कम से कम दस और समान प्रकार की संख्याएं हल करने के आपको बात करनी है, और ना ही आपको ये करना है कि श्यामपट्ट पर समस्या को हल करना चाहिए कलन विधि के द्वारा, बिल्कुल भी नहीं। ये बच्चे से आपने ऐसा क्वेश्चन पूछा और बच्चे ने बोला कि इसका जीरो मिलेगा, तो आप क्या करोगे, बच्चों को उपचारात्मक शिक्षण दोगे। तीसरा हमारा सही हो जाएगा। अब ये देखिए, ये क्या लिखा है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार स्कूलों में गणित शिक्षा के मुख्य लक्ष्यों में से एक है गणित। बहुत सारी गणित जानने के बजाय यह जानना अधिक उपयोगी है कि गणितीकरण कैसे किया जाए। इनमें से कौन सा जो है ना, इन चारों में से ये सबसे बेस्ट इसके अर्थ को प्रतिबिंबित करेगा। तो ये तो आसान है, ये मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि बच्चों को कितना गणित आता है इस पर बल दिए जाने के बजाय यह जानना ज़्यादा जरूरी है कि बच्चों में गणितीय चिंतन और अमूर्त विचारों के साथ काम करने की योग्यता कैसे विकसित की जाए। इससे बेस्ट आंसर आपको मिल ही नहीं सकता है। बाकी के अगर आप देखें, देखिए कि गणित के पाठ्यक्रम में केवल उन्हीं, ये जो केवल वर्ड है ना, ये जैसे ही आएगा समझ लो गलत है, भले से यहाँ पर कितना भी अच्छा चीज़ लिखा हो। गणिती, गणित जो है वो दैनिक जीवन में उपयोगी है, इसलिए गणित में समस्याओं को हल करना बच्चों के मस्तिष्क विचारों का गणितीकरण कर देगा। नहीं, ऐसा नहीं है कि समस्याओं को हल करने से उनके विचार में गणितीकरण हो जाएगा। यह जानना महत्वपूर्ण है कि गणित में विभिन्न समस्याओं को कैसे हल किया जाए, इसलिए गणित के पाठ्यक्रम में अधिक विषयों को शामिल करने पर बल दिया जाए। नहीं, सबसे बेस्ट मैंने आपको क्या बताया है कि गणित के उस पर बल देने के बजाय ये जानो ना कि गणितीय चिंतन और अमूर्त विचारों के साथ काम करने की योग्यता को कैसे विकसित कर सकें हम।
ठीक है, सो पहला हमारा सही। अब ये देखिए यहाँ पे हमारे 50 क्वेश्चंस कंप्लीट। एग्जाम से पहले इसको एक से दो बार देख लेना। श्री गोविंद अपने कक्षा तीन के छात्रों में पैटर्न पहचानने का कौशल विकसित करना चाहते हैं, तो इसमें से कौन सी विधि ना सबसे अधिक सहायक सिद्ध होगी? पहला क्या लिखा है कि छात्र को अपना वंश वृक्ष, देखो पैटर्न पहचानने की बात हो रही है ना, तो वंश वृक्ष बनाकर उसकी तुलना अपने मित्र के वंश वृक्ष से करने के लिए कहना है, नहीं ये नहीं होगा। दूसरा, छात्रों से रात को ध्यान से आसमान देखकर उन्होंने जो देखा अगले दिन उसका वर्णन कक्षा में करने के लिए कहें, ये भी नहीं होगा क्योंकि आप पैटर्न की बात कर रहे हो। उसके बाद छात्रों को उनकी सभी पाठ्य पुस्तकों में भारत के राष्ट्रीय चिन्ह को खोजने के लिए कहें, ये भी नहीं होगा। देखो पैटर्न क्या होता है, मैंने आपको क्या बताया कि कोई पैटर्न होता है ना, ऐसे एक क्रम में चलता है, ऐसे ऐसे, ये भी तो हो सकता है पैटर्न। तो छात्रों को बिल्डिंग ब्लॉक देकर बढ़ती ऊंचाई के क्रम में रखने को कहना, और यही होता है पैटर्न। अभी मैंने आपको समझाया है। So option number four is right, क्योंकि वो उसको बढ़ती ऊंचाई क्रम में रखेंगे ना तो उसका पैटर्न बच्चे के अंदर डेवलप हो जाएगा। ठीक है, तो इसका हमारा हो जाएगा फिफ्टी का फोर। तो ये थी आज की क्लास, I hope आपको अच्छी लगी होगी। और इतने क्वेश्चंस कर लेना, हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ से फ़ायदा होगा। बीस क्वेश्चंस मैंने करा दिया है, सीडीपी का भी मैंने करा दिया है, और मैं, अ, उसका भी करा दिया है, मैथ भी हो गया, ईवीएस भी हो गया, इंग्लिश की भी हो जाएगी और एसएसटी की भी हो जाएगी, साइंस की भी हो जाएगी। तो चैनल से जुड़े रहो, सारे क्लासेस आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। Thanks for watching.